इंके नाम से में मीरी कंपनी है इस से पहले मैं वांके बारे में तो वो नायों के आवरी कंपनी है जो डिजिटल मार्कренींग और सब्सक्त में डियल करती है. और से ज़िशारे हैं progresses कोमें हमारी कंपनी तो आप यहाँ से अपने टूल के बारे में बताने के लिए आपको आना पड़ेगा हमारी वेबसाइट पर इस इंटरफेस में आपको जाना है और पहली बार अगर आपको कोई भी क्रेडिट काड नहीं देना है आपको कोई पेमेंट नहीं करनी है कोई कमिटमेंट नहीं है आपको यहाँ पर प्लाटफॉर्म मिलेगा आप अपने मैसेज भीजिए राइ करिए टेस्ट करिए और इसके बाद आपको अच्छा लगता है तो आप हमसे कॉंटाक कर सकते हैं सेम अकाउंट को हम आपके अकाउंट की वेलिडिटी और मैसेजिंग क्यापसिटी बढ़ा देंगे साइनप करने के लिए क्या तरीका है वो मैं बता देता हूं साइनप पर क्लिक करना है इसके बाद पासवर्ड आप अपना कोई भी सेट कर सकते हैं जो भी आप पासवर्ड रखना चाहते हैं यहाँ पर आपको टाइम जोन सेलेक करना है तो अगर आप इंडिया से हैं तो 5.30 के टाइम सेट करिएगा यहाँ पर देखेंगे 5.30 आजएगा एसिया कोल गाता यह आपको सेलेक करना है कंडिशन्स आपको एकसेट करनी है और लौगइन बटन पर क्लिक करना है जब आप लौगइन बटन पर क्लिक करेंगे तो यह प्लाटफार्म उपन हो जाएगा यहाँ पर आपको success का button का message दिखाई पड़ेगा यह success आपका यहाँ पर हो गया है अब आप login page पर आजाएंगे मैं यह data save कर ले रहा हूँ और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं login हमें दिख रहा है आपका username और आपका password अब आपको login पर click करना है यहाँ पर आपका account activated नहीं होगा तो अब आपको activate कराने के लिए क्या करना है मेरा number है WhatsApp पर आपको यह आप स्क्रीन पर दिख जाएगा वरना तो मेरा number यह है यह number पर आप मुझे call कर सकते हैं message कर सकते हैं WhatsApp पर ड्याल सकते हैं अपना username आप मुझे बता देंगे वो number हम आपका trial के लिए activate कर देंगे थोड़ा सा यह हम इसलिए रख रहे हैं activation का process क्योंकि बहुत बार लोग spamming भी करने की कोशिश करते हैं अलग-अलग ID से login करके spam करने की कोशिश करते हैं messages send करने की कोशिश करते हैं तो उस चीज़ को save करने के लिए और platform पर unnecessary लोगों को stop करने के लिए हम यह कोशिश कर रहे हैं यह कदम अठा रहे हैं तो I hope आपको इससे कोई शिकायत नहीं होगी आप एक बार registration करने के बाद username हमको WhatsApp कर देंगे आपका trial activate कर दिया जाएगा डेमो के लिए अभी हम आपको ले चलते हैं अपने account से मैं आपको login करके एक बार दिखा देता हूँ ठीक है demo, WA demo कर देता हूँ मैं और फिर यहाँ पर मैं अपना password डाल देता हूँ यहाँ पर हम login करेंगे login करने के बाद यहाँ पर आपको success हो गया आपका account डाल जाएगा अब इस पैनल को आप जब देखेंगे तो trial में आपको यहाँ पर 200 messages मिल रहे हैं तो 100 messages आप यहाँ पर भीज सकते हैं और trial की जो liberation है उसकी limit नहीं है लेकिन messages की limit है तो messages आपको जो भीजने हैं उनको आपको 100 messages की limit आपको मिल रही है एक second के लिए आपको दिखा देता हूँ कि कैसा यह दिख रहा है फिर आप इसको आगे बताते है तो यह पैनल यहाँ से शुरू कर रहे है अब इस पैनल में आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको WhatsApp का बटन दिख रहा है बिसिकली यह जो चीज़े हैं बहुत जादा important content नहीं है लेकिन यहाँ पर WhatsApp का जो सेख बटन है इस पर आपको click करना है Dashboard पर जब आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको reports दिखेंगी कि आपके पास message का opacity कितनी है और यह कितने message आपने send किये है टोटल message में delivery कितनी हुई है कितने fail हुए है कितने message आपने API के तुरू भेजे है autoresponder पे कितने messages गये है और chatbot के तुरू कितने messages गये हुए है अब हम वापिस आजाते है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि WhatsApp में report आप जब dashboard पर click करतें तो यह report का section आपके पास आजाएगा अब इस report section में आप देख सकते हैं कि आपने इस महीने में कितने messages भेजे हैं और आपकी limit में कितने messages बज़े हुए overall आपने bulk messaging कितने number पर की है कितने send हुए है, कितने fail हुए है API के तुरू आपने कितने messages भेजे हैं और autoresponder के तुरू कितने messages भेजे हैं और आपने chatbot यूज करके कितने messages भेजे हैं तो यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर दिख जाएंगी अब इन सारी चीज़ों को आप यहाँ पर check कर सकते हैं फिर हम आज आते हैं whatsapp के segment में अब यहाँ whatsapp के अंदर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यह काफी सारी चीज़े दिखेंगी जो आपके बहुत काम की हैं तो अगर अभी तक आप वीडियो को देख रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से देखें और इस चीज़ को कोशिश करें कि आप समझें कि यह काम कैसे कर रहा है क्योंकि यह ultimately आपके business को बढ़ाने के लिए बहुत ही helpful चीज़े हैं अब मैं बताता हूँ इसमें क्या करने वाले हैं तो आपको जाना है पहले तो reports हो गई फिर हम आजाते है profile में profile में यहाँ पर आपको अपना number add करना होता है basically अगर आपने यहाँ पर अपना number add नहीं किया है तो आपका WhatsApp यहाँ पर scan करके आपका number यहाँ पर connect हो जाएगा तो यहाँ पर आपको अगर number इस तरीके से नाम नहीं दिखरा है तो आप यहाँ पर scan करेंगे यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर लिखे जागा add account add account पर click करेंगे तो scan आगा उस scan को आप अपने whatsapp से scan करेंगे जैसे आप उसको mobile पर scan करते हैं या desktop पर login करने के लिए scan करते हैं तो आपका account यहाँ पर connect हो जाएगा account connect होने के बाद profile आपकी बन गई इस profile के बनने के बाद हम आ जाते हैं bulk messaging पर bulk messaging में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आप यहाँ पर एक campaign हम कर चुके हैं दो message भेज़े थे दोनों deliver हो गए हैं अब bulk messaging करने के लिए आपको campaign में जाना है यहाँ पर click करना है plus पर new campaign में आपको किस number से message करना है वो profile सेलेक्ट करनी है यहाँ पर आपको किस message group को call या किन लोगों को message करना है वो चीज यहाँ पर decide करनी है तो अभी जैसे कि यहाँ पर already हमने कई सारे testing groups add कर रखे हैं अगर आपने add नहीं किये हैं तो यहाँ नीचे contacts बटन में जा करके आप अपने contacts add कर सकते हैं contact add करने के लिए आपके पास दो option है पहला option है कि आप यहाँ पर एक नाम से group का नाम बना दीजिए contacts का group बना दीजिए फिर इस group में जब हमने यह नाम दिखा है इसमें आप यहाँ पर click करेंगे phone list में phone list में click करने के बाद आप यहाँ पर import बटन पर click करेंगे import बटन में आप चाहे तो excel sheet upload करके यहाँ पर अपने number डाल सकते हैं और अगर आप चाहे तो सीधे सीधे mobile number copy paste करके भी यहाँ पर अपने number डाल सकते हैं mobile number का format जो भी है आप यहाँ डाल सकते हैं बस आपको अपना country code अपने number के आगे लगाना है प्लस बटन आप चाहे तो लगा सकते हैं चाहे तो नहीं लगा सकते हैं लेकिन 911 अगर आप इंडिया के number पर marketing कर रहे हैं तो numbers के पहले 911 आपको जरूर लिखना ही होगा वापिस आजाते हैं CSV में अगर आप कोई ऐसा message भेजना चाहते हैं जिसमें की आप सामने वाले के नाम को भी input करना चाहते हैं कोई particular service input करना चाहते हैं कोई particular information है जो आप variable है जो आप बार बार बदलती रहेगी let's suppose किसी को prize reminder देनी है या किसी को नाम के साथ message भेजना है वो चीज़ आप यहां से कर सकते हैं अगर excel sheet में आपके पास list में नाम है तो नाम और number के साथ आप उसको upload करिये जब message भेजेंगे वहाँ पर आप नाम भी message में दिखा सकते हैं यानि कि जब आपका message दाएगा तो सामने वाले को वो message में नाम सुनाई पड़ेगा एक्सल sheet upload करने के बाद अब आपके पास यहां contact list आ जाएगी इस contact list के आने के बाद अब मैं इसको delete कर दे रहा हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे demo test accounts अलरी है contacts में जाते हैं यहां पर मेरे पास काफी सारे list है तो इसको हम delete कर देते हैं ठीक है already हमारे पास list में कुछ numbers है 2, 4, 5 numbers ऐसे इस तरीके से हैं ठीक है अभी के लिए अगर आप मैं इसको मैं देख लेता हूँ इसमें कितने number है test 4 में test 4 में यहां पर कोई number यह दी नहीं है तो मैं via form अपना number यहां पर add कर देता हूँ इसको मैं 9-1 लगा देता हूँ इसके बाद यहां पर मैं एक और number ले लेता हूँ ठीक है यह दोना number मेरे ही number है अगर आप चाहें तो इन दोनों में से किसी एक number पर मुझे whatsapp कर सकते हैं लेकिन कोशिश कीजेगा कि 244445 पर message कीजेगा ताकि मैं आपको जल्दी ही reply कर सकूँ यह number मेरा number जो है थोड़ा late response आता है तो कोशिश कीजेगा इस number पर आप मुझे message करें अब इस number को हम यहां पर save कर ले रहे हैं for training purpose अब यह number हमारा किस लिस्ट में आ रहा है valid numbers है और यह हमारी test 4 का contact group है bulks messaging में जाते हैं हम यहां पर new campaign पर जाते हैं new campaign send करने के लिए profile select कर लेते हैं profile select करने के बाद हम campaign का नाम डाल देते हैं यहां पर test demo आजाएगा test demo 4 कोई भी नाम आप दे सकते हैं मालिस्ट आप payment reminder देना चाहते हैं तो यहांいた payment reminder लिख सकते हैं अगर आप new product का कोई notification देना चाहते हैं तो new product notification दे सकते हैं अगर आप कोई link बेजना चाहते हैं तो video link यह या इस तरीके से जो be काफी सारे contacts अलग-अलग groups के यहाँ पर save कर सकते हैं और वो सारे groups के accounts यहाँ पर आप add कर सकते हैं तो आपको बार-बार वो Excel sheet copy नहीं करनी पड़ेगी, number upload नहीं करना पड़ेगा, आपके contacts अलरीड़ी यहाँ पर हैं, आपको select करना है और marketing start करती नहीं है इसके बाद हम आजाते हैं, हम अगर कोई message भेजना चाहते हैं with image और text तो यहाँ पर हम file media में जाएंगे लिक करेंगे जो भी marketing message हम भेजना चाहते हैं वो हम यहाँ पर अपनी image select कर लेंगे image select करने के बाद हम यहाँ पर जो भी message लिखना चाहते हैं वह मैसेज हम लिख सकते हैं अब मैं यहाँ पर आप कोई बहुत अच्छी चीज बताना चाहता हूँ यहाँ पर बहुत सारे लोग जो आल्रेडी वाट्साप मार्गेटिंग के बारे में जानते हैं या आपने कोई third party software यूज किया हुआ है वहाँ पर एक सबसे बड़ा challenge आता है कि आपका नंबर बैन होने की संभावना रहती है और कई बार आपका WhatsApp नंबर बैन भी हो सकता है उस चीज से बचने के लिए हमने अपने software के अंदर कुछ ऐसी चीजें रखी हैं जो आपके नंबर को बैन होने से बचाएंगी For example, यहाँ पर आप spin tax करके चीजें देख रहे हैं यह मैं यूज करता हूँ अपने messages को भेजने से पहले Hi, Hola, Hello इस से क्या होगा जब message हम भेजेंगे वो message starting अलग-अलग greeting से होगी जैसे कि मैं यहाँ पर नमस्ते कर देता हूँ नमस्ते के बाद मैं यहाँ पर नमशकार भी कर देता हूँ फिर मैं यहाँ पर जैमाता दी भी कर देता हूँ इस तरीके से हम कई सारी चीजें यूज कर सकते हैं और वो message हमारे जो greeting message है वो one by one अलग-अलग messages में shoot होगा यानि किसी में high जाएगा तो किसी में hello के नाम से जाएगा किसी के में haulा जाएगा किसी के में नमस्त दे जाएगा समझ गए होंगे आप आशा करता हूँ अगर आपको समझ में कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझे message कर दीजे हमारी team आपको इस पूरे product का live demo दे देगी ताकि आप इस product को बहुत अच्छे सरीके से समझ पाए दूसरी चीज़ अब इस paint tax यूज़ करने के बाद हम यहाँ पर variable यूज़ कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर आप excel sheet यूज़ कर रहे है और उस excel sheet में आप नाम है आपके पास customer की कोई और detail है और वो detail आप input करना चाहते हैं तो आप वो variable यहाँ पर ले सकते हैं तो अभी मेरे पास कोई detail नहीं है लेकिन अगर number होता है तो हम उसको इस तरीके से रख देते हैं तो यह जो message जाएगा वो hello rahul या hello sora या hello abhay के नाम से जाएगा यहाँ पर नाम आपका आपकी excel sheet से आएगा जो यहाँ पर आपने upload की है अगर excel sheet upload नहीं की है तो यह detail नहीं आएगी फिर यहाँ पर आप अपना message लिख सकते है फिर आपको कुछ नहीं करना है आपको यहाँ पर सीधे अपने message को send करने के लिए जितना भी आप एक और चीज होती है whatsapp number ban होने की जो condition है जब आप बहुत जादा message बहुत कम टाइम में भेज देते हैं आप अपने message को भीजते time थोड़ा सा time gap maintain करें ताकि आपके whatsapp account ban ना हो तो हम यहाँ पर suggest करते हैं 10 to 15 second का gap आप यहाँ पर रखें अपने messages को send करने के लिए और जितना जादा आप gap रखेंगे उतना जादा बेटर होगा और जितना जादा आप यहाँ पर spin tax यूज करेंगे और variable information यूज करेंगे आपका उतना ही अच्छा होगा marketing के लिए और उतने ही कम chances होगे कि आपका number ban हो जाए अब यहाँ पर हम schedule कर देते हैं और हमारा message send होना शुरू हो जाएगा यहाँ पर आप देखेंगे आपको report मिलना शुरू हो जाएगी send और यहाँ पर report आपकी process में आ गई है तो यह campaign आपका start हो गया है एक message send हो गया है एक pending है दो ही contact numbers थे अगर हम यहाँ पर अपने WhatsApp में जाएगे तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर देख सकते हैं यह image यूज करी थी और यह text यह test message हमें received हो गया है ठीक है यह चीज यहाँ तक आपको समझ में आ गई है कोई दिक्कत आ रही है तो मुझे WhatsApp करीए हमारी team आपको live demo arrange कर के हम आपको दिखाएंगे दूसरी चीज जो हम यहाँ पर कर सकते हैं इस messaging platform के साथ वो है auto responder बहुत सारी चीज आप देखते होंगे कि आपने किसी को message भेजा तो सामने से आपको एक message आ जाता instantly hello I am not available this time we will get back to you soon लेकिन अभी WhatsApp के अंदर यह feature है कि आप text reply कर सकते हो आप लिखा हुआ message reply कर सकते हो लेकिन कोई भी image reply में auto reply में नहीं भेज सकते हो तो यह चीज यहाँ पर हम कर रहे हैं आपको profile select करनी है इसको status को enable करना है send to individual को करना है अगर आप all करेंगे तो जितने भी messages आपकी group में आएंगे उनको भी reply चला दाएगा तो इसको all लहीं करना है इसको individual करना है by default यह disable होता है तो आपको enable करना है और फिर आपको जो image reply में भेजनी है आप अपना promotional offer भेज सकते हैं कोई video भेज सकते हैं कोई PDF भेज सकते हैं वो यहाँ पर आपको attach करनी है फिर आपको यहाँ पर एक message attach करना है जो आप भेजना चाहते हैं अब यहाँ पर भी आप spin tax यूज कर सकते हैं variables यूज कर सकते हैं next अगर यहाँ पर आप message का reply time है उसको आप decide दर सकते हैं कि अगर कोई message आपके पास आया है तो आपकी तरफ से वो message का reply कितनी देर में होना चाहिए तो अगर आप इसको 2-3 second का duration दे देते हैं या 4 second का duration दे देते हैं तो सामने वाले को यह लगता है कि हाँ आपकी तरफ से किसी personal vector ने यह message भीजा है आपको यह नहीं लगेगा कि किसी software के थूँ यह message आया है और इसके अलावा आप यह चीज़ सेट करने के बाद इसको submit कर देंगे तो जो भी messages आपके पास आएंगे उन messages पर auto reply photo और image के साथ चला जाएगा ठीके इसको अभी हम disable कर दे रहे हैं हमें इसका भी demo account है इसका upieo हमें नहीं करना है तीसरी चीज़ है chatbot chatbot में आपको chatbot आप बना सकते हैं यह पूरा chatbot आपको बनाना पड़ेगा और इसमें आपको बनाना पड़ेगा कि for example add item कर लेते हैं add item में enable कर देते हैं default response yes कर देते हैं send to individual कर देते हैं नाम में हम अपनी company का नाम डाल दे रहे है test warm description में हम डाल दे रहे है test keyword में हम डाल दे रहे है what action को हम कर दे रहे है reply और presence को delay में हम कर दे रहे है 5 second presence delay क्या है अगर कोई message कर रहा है तो उसको 5 second के बाद ही reply जाए और यहाँ पर हम typing या recording तो यह चीज हम दिखा सकते हैं कि वही सामने वाला message टाइप कर रहा है या सामने वाला message record कर रहा है तो यह चीज हम यहाँ से दिखा सकते हैं अगर आप disable करेंगे तो वहाँ पर कुछ नहीं दिखाई पड़ेगा तो अच्छा होगा अगर आप typing लिख देते हैं तो थोड़ा सा feel आता है कि सामने से कोई reply कर रहा है बात कर रहा है फिर यहाँ पर हम वापिस आ जाते हैं अपनी कोई file select करने के बाद हम यहाँ पर एक message भी लिख सकते हैं अब यह जो message है यह basically हमारा वो message है जो की हमारी तरफ से customer को जाएगा ठीक है यह message हो है जो हमारी तरफ से customer को जाएगा कि हमारा high अगर कोई हमें लिख के भीज रहा है तो हमारी तरफ से customer को क्या message लिख के जाएगा ठीक है यह message आप यहाँ पर use कर सकते हैं random message आप use कर सकते हैं ये variables आप use कर सकते हैं आप whatsapp में reply आप लगा सकते हैं यहाँ पर reply आएगा कि अगर आप ये code यूज करते हैं WA name code यूज करते हैं तो जिस भी number से message आया है उनको उनके नाम से एक reply चला जाएगा तो उनको ये लगेगा कि आप उनको चानते हैं या आप उनको पहचानते हैं तो ये एक बहुत अच्छा feature है जो इस software के अंदर आपको मिलता है आप ये feature यूज कर सकते हैं और आपको ये feature यहाँ पर WA name यूज करने पर मिल जा रहा है अब हम इसको submit कर देते हैं submit करने के बाद एक बार हम test करते हैं हमारी लिए काम कर रहा है या नहीं कर रहा है तो हम यहाँ पर यही number है जिसको हमने use किया है तो हम इस पर एक बार हाई लिखके बेजेंगे और देखते हैं क्या reply आता है अब हम यहाँ पर हाई लिखके बेजते हैं और यहाँ पर कोई 5 second का हमने timer दिया है उपर हमें यहां पर typing भी लिखके देख सकता है अगर नहीं दिखता है तो हम एक बार test करना पड़ेगा कि क्या हमारा यह tool काम कर रहा है या नहीं कर रहा है या क्या दिक्कत आ रही है मुझे लग रहा है कुछ तो दिक्कत यहां पर अभी यह approve नहीं हुआ है status जो है वो हमारा yellow में आ रहा है थोड़ा सा time लगता है इसको green होने तक, एक बार ये green हो जाएगा तो हमारा ये reply, auto reply active हो जाएगा, और active हो जाएगा तो हमारा ये response है वो reply होना शुरू हो जाएगा ठीक है, एक बार इसको refresh कर लेते हैं, थोड़ा सा समय दे करके अगर ये हमारा chatbot active हो जाएगा तो हम ये message भेज सकते हैं देखें, यहाँ पर एक item दिखा रहा है और इस item को हम test करने के लिए चेक कर लेते हैं, item list में अभी भी ये green दिखा ली रहा है थोड़ा सा समय लगता है इस तब तक हम दूसरी चीज़े देख लेते हैं export participants अब export participants का जो feature है वो बहुत अच्छा feature है कई बार आपने देखा होगा कि आपके group में बहुत सारी लोग हैं वो लोग आपके बहुत अच्छे काम के आ सकते हैं आप उनको अपनी चीज़ें बता सकते हैं लेकिन वो लोग आपको आप उनका data ने निकाल पा रहे हैं आप उनको one by one number पे message कर रहे हैं ग्रूप में personally one by one जाके message डाल रहे हैं जो की बहुत अफिशल लगता है जो की बहुत अनथिकल लगता है तो उसका solution यह है कि आप जिस भी number से groups निकालना चाते हैं उस number से अपना profile login कीजिए आपका number जितने भी groups में connected है वो groups की पूरी list आपको यहाँ पर दिख जाएगी इस list में कितने members हैं वो भी दिख जाएगा और आप कितने group में खुद admin हैं वो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा और आपको simple इस number इस पर click करना है और आपका data download हो जाएगा तो अगर आप इस तरीके के किसी भी group का data निकालना चाते हैं जिसमें बहुत सारे लोग हैं और वो आपके काम के हैं आप उनको अपने product या service के लिए contact कर सकते हैं तो वो lead आप यहाँ से download कर सकते हैं जैसे आप देख सकते हैं 323 लोग इस group में हैं आप इसको download करके फिर वही excel sheet आप marketing के लिए भी use कर सकते हैं तो यह total हमारा segment है जो पूरे software का feature है हमने आपको बताया इसके अलावा इसमें API का एक function है तो अगर आप कोई third party software CRM यूज़ कर रहे हैं पाबली यूज़ कर रहे हैं जापियर यूज़ कर रहे हैं आपके पास कोई data है कोई CRM है कोई backend है website वगरा से connect करना चाहते हैं तो वो चीज़ भी आप यहाँ पर कर सकते हैं हम यह open API कर दी हैं तो आप उसको यहाँ से connect करेंगे आपको थोड़ा सा backend की ज़रुवत पड़ेगी technical तो अगर थोड़ा सा technical आप है तो वो यहाँ से आप connect कर सकते हैं अगर आपको आप already हमारा software यूज़ कर रहे हैं technical आपको solution की help की ज़रुवत पड़ती है तो आप हमारी team से बात करिए मुझे WhatsApp करिए हम आपको इसमें help करेंगे आपके API को integrate करके test करने में तो यह पूरी solution है जो हमारे पास है फिलहाल के लिए हम इस software के अंदर यह सारी चीज़ें दे रहे हैं I hope कि यह काफी useful software लगा होगा आपको और अगर आपको यह software useful लगा है तो आप www.msh.swarm.in पर जाईए sign up करिए trial लीजिए messages बेजिए auto responder test करिए chat board set करिए उसको experience करिए अगर आपको यह सारी चीज़ें काफी अच्छी लगती है तो आप मुझे WhatsApp करिए हम आपको इसको अच्छे से explain भी करेंगे प्लस और भी सारी चीज़ों के लिए हम इसमें आपको help बरेंगे और एक बार sign up करने के बाद यहाँ पर WhatsApp बटन है आप यहाँ पर click करके directly मुझसे बात कर सकते हैं प्लस अगर आप इस product को resell करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे contact कर सकते हैं white label भी अवेलिबल है reselling भी अवेलिबल है और इस product को आप use करना चाहते हैं तो हमारे पास काफी अच्छे pricing plans अवेलिबल है आप हमें WhatsApp करिए हम आपको details बताएंगे और अगर आप इस products को try करना चाहते हैं तो आप sign up कीजिए sign up करने के बाद आप मुझे अपना user ID WhatsApp करेंगे तो मैं आपका account activate कर दूगा आप वो messages try कर सकते हैं बेज सकते हैं खुद experience कर सकते हैं बाकि इस products related और भी training के कई सारे videos अभी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे कुछ और videos in future भी आने वाले हैं तो आप इस video को देखने के बाद अगर आपको ये product अच्छा लगा है तो share कर सकते हैं जिनके पास लगता है कि उनको जरुवत हो सकती है like कर दीजेगा video को थोड़ा सा मुझे पता चल जाएगा कि आपको ये video अच्छा लगा है और चैनल को subscribe कर लिजेगा क्योंकि अभी बहुत सारी ऐसी चीजे हैं जो हम आपके लिए लाने वाले हैं बहुत ही कम cost में बहुत ही reasonable affordable charges होंगे और बहुत ही useful चीजे होंगी जो हम और लाने वाले हैं तो चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा